नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है चमत्कारी टोटके में। दोस्तों आइए जानते हैं कि किन राशि वालों के बीच ज्यादा समय तक नहीं टिक पाता प्रेम या फिर विवाह संबंध। लेकिन दोस्तों उससे पहले सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और क्लिक कर लें बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे। दोस्तों जिन राशियों का नेचर एक दूसरे से अलग होता है, ऐसे राशि के लोग अगर विवाह कर ले तो उनके संबंध ज्यादा समय तक नहीं टिक पाते। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हर व्यक्ति का नेचर उसकी राशि से प्रभावित होता है। मुंबई के ज्योतिषाचार्य पंडित अरुण कुमार शास्त्री जी के अनुसार कुछ राशियों के बीच दोस्ताना संबंध होते हैं तो कुछ राशियों के लोगों के बीच बिल्कुल नहीं बनती। जिन राशियों का नेचर एक दूसरे से अलग होता है, ऐसी राशि के लोग अगर विवाह कर ले या उनके बीच प्रेम संबंध हो जाए तो अधिक समय तक नहीं टिक पाता। आज हम आपको बता रहे हैं ऐसी ही कुछ राशियों के बारे में। सबसे पहले है मेष राशि और कर्क राशि। मेष राशि के लोग लाइफ में प्रैक्टिकल होते हैं और कर्क राशि वाले इमोशनल। इस वजह से इन दोनों राशि के लोगों में प्रेम संबंध ज्यादा नहीं टिक पाता। दूसरा है कुंभ राशि और कर्क राशि। कुंभ राशि वाले हर मामले में एक्टिव होते हैं। इसके विपरीत कर्क राशि के लोग मूडी होते हैं। दोनों राशियों की प्राथमिकताएं अलग अलग हैं। तीसरी है सिंह राशि और वृषभ राशि लोगों की जोड़ी। वृषभ राशि के लोग सिक्योर लाइफ जीना पसंद करते हैं, जबकि सिंह राशि वाले हर समय रिस्क लेने के लिए तैयार रहते हैं। इसीलिए इन दोनों राशियों का मेल ज्यादा टिक नहीं पाता। इसके बाद है वृश्चिक और मेष राशि। इन दोनों ही राशियों के लोग फ्रीडम पसंद करते हैं, किसी बंधन में बंधना इन्हें पसंद नहीं। इस वजह से इनमें प्रेम संबंध सफल नहीं हो पाते। कुंभ राशि और वृषभ राशि। कुंभ राशि के लोग अपने विचार खुलकर सामने रखते हैं, जबकि वृषभ राशि के लोग ऐसा करना पसंद नहीं करते। यही इनके बीच कलह की वजह बनता है। और दोस्तों अंत में है मिथुन राशि और कन्या राशि। मिथुन राशि वाले हमेशा किसी न किसी बात को लेकर असमंजस की स्थिति में रहते हैं, जबकि कन्या राशि के लोग तुरंत निर्णय लेने में विश्वास करते हैं। इस वजह से इन राशियों में आपस में नहीं बन पाती। तो दोस्तों ये थी कुछ राशियां जिनकी आपस में इसलिए नहीं बन पाती क्योंकि उनका बेसिक नेचर अलग होता है। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमें जरूर बताएं। हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर आप अपनी राय और सुझाव हमारे तक पहुंचा सकते हैं। देखते रहें चमत्कारी टोटके। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।